आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पे क्वेश्चन है, in the given figure A B parallel C D, then x and Y respectively. आपको x वाई की वैल्यू बतानी है। A B parallel C D आपको दिया गया है, चार ऑप्शन गिवन है, कोई एक चूज करना है आपको, ठीक है। आइए सॉल्व करते हैं। A B parallel C D है, ठीक है, A B parallel C D, तो P Q is a transversal and P Q is a transversal, ठीक है। तो क्या लिख सकते हैं यहाँ से, एंगल ए पी क्यू बराबर होगा एंगल पी क्यू आर के, दैट इज 50 डिग्री। कैसे? By alternate angle, alternate interior angle बोल दो, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से हम क्या बोल सकते हैं, एंगल ए पी क्यू बराबर पी क्यू आर हो जाएगा, दैट इज 50 डिग्री, ठीक है। अब देखो यहाँ पे angle P R D plus angle Q R P equal to 180 degree होगा। कैसे? By linear pair, by linear pair आप कर सकते हो ऐसे, ठीक है। पी आर डी दिया हुआ है आपको 127 degree plus angle Q R P equal to 180 degree, ठीक है। तो यहाँ से क्यू आर पी आ गया आपका, क्यू आर पी कितना आया 180 माइनस 27, तो कितना जाएगा, अ, 10 में से 7 गया 3, यहाँ पे क्या बच जाएगा 7 में से 2 गया 5, दैट इज 53 डिग्री आ गया, ठीक है। तो आपको ये पता है 53 डिग्री, आप एक्स निकाल चुके हो, हाँ पी क्यू आर एक्स है, पी क्यू आर निकाल चुके हो, पी क्यू आर 50 डिग्री, तो आपका एक्स तो आ चुका है 50 डिग्री, आपको वाई फाइंड करना है। तो अब ट्रायंगल पी क्यू आर में क्या लगा दो, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दो, that is angle P plus angle Q plus angle R is equal to कितना, 180 डिग्री, ठीक है। Sum of all three angle 180 degree होता है, तो angle P that is Y, angle Q that is X, angle R निकाल चुके हैं 53 डिग्री, 180 डिग्री के बराबर होगा, ठीक है। वाई निकालना है, एक्स निकाल लिए फिफ्टी, 50 डिग्री है, 53 इज इक्वल टू 180, ठीक है। इसको सॉल्व करो, कितना आएगा, y equal to 180 minus कितना हो जाएगा 103 डिग्री। इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना दे देगा आपको 77, नहीं सॉरी, अ, 10 में से 3 के 7 और हाँ 77 डिग्री देगा। कितना देगा, 77 डिग्री। तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही है, हमारा ऑप्शन चेक कर लो, एक्स एंड वाई रिस्पेक्टिवली पूछा था, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई 50 एंड वाई की वैल्यू 77, तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही है, बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।